वेल आज इस वीडियो के अंदर आपको global markets की complete information मिलने वाली है अगर आप इंडियन stock market में trade करते हैं तो global market हमें कितना impact करती हैं उसमें क्या क्या हमें देखना जरूरी है वेल यहाँ पर आप मेरे पीछे देखिए एक आपको यहाँ पर nifty का line chart देख रहा है जो की orange color में है और यहाँ पर आपको क्या दिखता है कि भई अगर हम इन दोनों के charts देखे तो काफी similar होते हैं अगर आपको nasdaq में fall देखेगा तो आपको nifty में भी fall देखेगा और अगर आपको bounce back देखेगा nasdaq में तो आपको nifty में भी bounce back देखेगा अब कुछ चीज़ें यहाँ पर काफी strange जो आपको पता होनी जरूरी है मैं आपको बता देता हूं कि हमारा जो economy है वो developing nation है अब developing nation है इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं जो nifty है वो nasdaq को replicate करने की कोशिश करता है जैसे मैंने बोला कि अगर आपको bounce देखता है nasdaq में तो आपको यहाँ पर भी bounce देखेगा और इंडेक्स बना हुआ है similarly जो nasdaq है वो USA का इंडेक्स है जिसके अंदर जाधा तर जो बड़ी IT companies है वो registered है अब यहाँ पर हमें देखने वाली बात क्या है कि जैसे मैंने बोला कि अगर आपको fall दिखता है nasdaq में तो उसी तरीके से आपको nifty में भी fall देखता है बट कभी आपको जाधा तर ऐसा दिखेगा कि अगर nasdaq में कुछ बड़ा हुआ है बड़ी गिरावट आई है बड़ा उचाल आया तो निफ्टी में भी दिखेगा और जैसे मैंने आपको यहां पर एक representation दी है कि जैसे जैसे हमारा nasdaq में हो रहा है वैसे वैसे निफ्टी में होता है अब यहां पर चीज क्या है कि अगर आप इंडियन स्टैंडर्ट टाइम के हिसाब से देखें तो हमारी जो माकेट है वह आपको सुबह नौ बजे सबह नौ बजे ट्रेडिंग शुरू हो जाती है साड़े तीन बजे बंद हो जाती है पर उसके बाद अगर आप इंडिया क हिसाब से देख रहे हैं तो नैसडेक शाम के साथ बज़े शुरू होता है और देड़ बज़े जाके नैसडेक खतम होता तो देड़ बज़े तक जहां पर नैसडेक में ट्रेडिंग चल रही थी तो है क्या चीज अब हमारी मार्केट अगले दन खुलेगी अगर आप यहा जाकर आप देखते हैं अमेरिकन मार्केट उपर होती है तो अब यह गलोबल मार्केट अलग अलग टाइमिंग पर चल रही है इससे आप पर क्या इंपक्त है कभी कभी क्या होता है कि आप देखेंगे कि नैसडेक में उच्छा लाना शुरू हो गया तो निफ्टी में यहां पर हम आजाते हैं मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर अब जब मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर जाएंगे आप यहां पर सबसे ओपर मार्केट देखेंगे यहां पर ग्लोबल मार्केट पर अपक्लिक कर देंगे आपके सामने ग्लोबल मार्केट आगई आपको सारी मा को देख रहे हैं European markets में हमारे लिए जो important market है वो है आपकी UK की market अब जो FTSC है इस index को हम यह पर track करेंगे financial times stock exchange का इसी तरीके से Asian markets में हम SGX को SGX हो जाता है यहां पर Singapore Nifty हमारा जो निफ्टी है उसका एक derivative future derivative Singapore exchange में भी trade होता है जिसे हम SGX Nifty बोलते हैं इसके बारे में भी आपको बताने वालों बाकी आप चाहें तो अभी इगनूर कर सकते हैं यहां पर आप हमने तीन index की बात करें एक Nesdaq की FTSC की और SGX Nifty की अब यहां पर पहले हम SGX Nifty को समझ लेते हैं अगर हम यहां पर सिंगापूर के Nifty की बात करते हैं थोड़ा सा अलग है थोड़ा सा अलग क्यों है क्योंकि यहां पर जब हम SGX Nifty की बात कर रहे हैं तो हमारी market तो तकरीबन हमारे लिए सबह नौबजे ट्रेडिंग शुरू हो रही है नौबजे खुल रही है बट अगर आप इंडियन मांक इंडियन टाइमिंग के बड़ा हुआ दिखता है अचा ऐसा जादतर टाइम होता है कि अगर SGX Nifty बड़ा तो हमारे पास भी gap opening हो सकती है और अगर SGX Nifty गिरा हुआ है या डाउन ट्रेंड चल रहा है उसमें तो हमारी मार्केट में भी अगर जब opening होगी तो आपको दिखेगा कि यह gap down opening हो सकती है बट कभी कभी ऐसा होता है कि हमें SGX Nifty तो green दिखता है बट फिर भी हमारी market के अंदर तो कोई उच्छाल नहीं दिखता हो सकता है वहाँ पर green दिख रहा हूँ SGX Nifty आपको यहां पर जब opening ही हो तो gap down opening हो तो इसका मतलब क्या होता है इसे समझ लेते हैं हमारी market में जब आप देखते हैं कि 9 बज़े से लेकर साड़े 3 बज़े तक trading होती है सिंगाबूर के हिसाब से अगर आप देखेंगे और इंडिन अब इससे समझना आपको जरूरी है अचाहिए जो सेगेंड सेशन है इसकी settlement अगले ही दिन होती है तो यहां पर टी प्लस वन में settlement होगी मतलब settlement इसकी अगले दिन morning में हो रही है बट फिर भी trading अगर लोग करना चाहते हैं तो यहां पर चार बच के दस अब होता क्या है मैं example दे रहा हूं मान लेते हैं पहले सेशन में निफ्टी 16,000 पर close हुआ 16,000 पर close हुआ अब यहां पर आपको क्या दिखता है कि शाम तक की जब हम बात करें निफ्टी जब close हुआ 15,950 पर close हुआ अब 50 पॉइंट गिर गया जब अगले दन साड़े 6 बचे मार्केट खुली तो वो मार्केट आपको खुलती हुए दिखी 16,000 पर ही तो अगर वो 16,000 पर ही खुली तो अब क्या हुआ मार्केट जहां थी वहीं पर आगई बट आपको क्या दिखेगा जब आप मनी कंट्रोल की वेबसेट पर जाएंगे तो आपको दिखेगा आप सुबह सुबह देख रहे होंगे आप ट्रेड करने के लिए मान लेते हैं 9 ब और दूसरे सेशन में कहां तक क्लोज हुआ तो यह परसेंटेज मैटर कर सकती है बट आपको थोड़ा सा और डेप्थ में समझना पड़ेगा अब यहां पर ट्रेडिंग व्यू में जैसे अभी मैं आपको दिखाई रहा था कि आप sgx nifty को भी ट्रैक कर सकते हैं जैसे मैं इंडियन निफ्टी में होगा वहां पर होगा पर हमारी निफ्टी औरेंज वाली अगर आप लाइन देखेंगे वह रुक चुकी है बट ब्लू वाली अभी चल रही है तो ब्लू वाली क्यों चल रही है क्योंकि वहां पर सिंगापूर में ट्रेडिंग हो रही है अगर यह तो उसका असर हमें SGX निफ्टी पर देखेगा और निफ्टी पर अगले दिन देखेगा अब इससे हमें क्या फरक पड़ेगा क्योंकि कई सारे लोग बोलेंगे हम तो ट्रेडी नहीं कर पाएंगे यह समझ लेते हैं इंपॉर्टेंट है बहुत तो मैं आपको यह यहां पर समझाने की खुशिश करता हूं अब माल लेते हैं आपने सुपर सुपर 8 बज़े देख भी लिया आप अभी ट्रेड करने बैठी ही थे आप मार्केट जब खुलेगी तब खुलेगी आपने 8 बज़ तो क्या फरक पड़ जाएगा हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे पर आप एक चीज़ कर सकते हो कि उस दिन आप खरीदेंगे नहीं क्योंकि SGX निफ्टी ने फॉल दिखाया है तो हो सकता है उस दिन आप बाइंग पोजीशन को अवाइड गरो क्योंकि अगर एक बड़ा फॉ म्याइब में क्या चल रहा है ओवराल गलोबल मार्केट बड़ी हुई यां गरी होई है अब यहां पर इस एक्जम्बल को खेए अगर ओवर争ल मारकेट बड़ी हुई दिखती है कि ऑले तो निफ्टी में में निफ्टी चौनी आई अमसे सिनाउक की बाद करते लेप और क मार्केट बढ़ रही है तो उसका असर भी आपको निफ्टी पर देखेगा और अगर वर्ड की मार्केट गिर रही है हो सकता है आज निफ्टी बढ़ रहा हो बड़ निफ्टी जैसे मैंने बोला कि खास कर Nasdaq को यहाँ पर follow करने की कोशिश करता है और global markets को भी follow करेगा कि अगर असर global markets पर आ रहा है तो nifty पर भी आएगा अब एक चीज़ यहाँ पर है आपको impact trading में एक चीज़ से और पर सकता है जो कि FTSC की उपर आपको समझना ज़रूरी है जो UK की market है जब UK की market open होती है तो उस वक्त हमारा trading arts चल रहे होते हैं तो यह ऐसी market है जब हमारे खुद की Indian market चल रही होती है तो यह बीच में open हो रही है तो इससे हो क्या सकता है कि अगर यहां पर FTSC बहुत सदा gap डाउन ओपन हो जाता है तो हो सकता है हो सकता है हर बार नहीं होगा तो कोई 100% probability नहीं कि अगर वहां पर आपको gap-down opening दिख गई तो अभी निफ्टी भी असर दिखे अब ऐसा क्यों हो सकता है क्योंकि हर चीज के पीछे क्यों लगाना जरूरी है तो concept clarity यह main focus रहता है मेरा कि आपको concept clear हो देखो इंडिया के अंदर जो markets को हिला रहे हैं लोग वह हम retailers तो है नहीं foreign institutional investors जो इंडिया में invest कर रहे हैं वो क्या आपको लगते UK की मार्केट में यह US की मार्केट में वंडिया कर रहे होंगे अगर वो UK की मार्केट में buy कर रहे हैं और वहां पर UK की market उपर जा रही है तो हो सकता है वो similar position हमारे इंडिया मार्केट में भी बराएं बट ज़रूर नहीं और अगर वो UK की मारकेट में बहुत तेजी से कर रहे हैं तो global market में अगर कुछ कर रहे हैं तो वो एक दिन में एक ही जग़ा पे सब कुछ नहीं करेंने उनका पैसा बहुत जगाओं पे लगा हुआ है तो वो क्या कर सकते हैं वो इंडियन मारकेट में भी सिमिलर चीज़ कर सकते हैं जिससे हमारे नियुक्त की ब की मारकेट पर इंडियन मारकेट एंडियन मारकेट पर असर पढ़ता है क्योंकि सेम जब हमारी स्रेयु ट्रेडिग तब उनकी market open हो रही है, तो बीच में भी कुछ impact आ सकता है, आपने देखा होगा कही बार ऐसा कि निफ्टी एक trend को follow कर रही थी, और बीच में वो sideways उजाती है, यह trend change उजाता है, उसका कहीं न कहीं impact यहां से भी आ सकता है, तो global markets के बारे में आपको जो समझना था, मैंने आप को समझानी की कोशिश करी है, सबसे पहले तो आप global market को track कैसे कर सकते हो, मैं money control को follow करता हूं, आप भी कर सकते हो, तो कोई paid promotion नहीं, मैं आपको free में बता रहा हूं, कि एक free website है, आप चाहिए तो इसे use कर सकते हैं, आपको यहां पर global indices देखी रहे हैं, और इसके अंदर जो आ करने हैं, मैंने आपको बता है, NASDAQ, FTSC और SDX Rifty, यह तीन चीज़े आपको main track करने की ज़रोत होती है, आप चाहें तो यहां पर Japan का भी देख सकते हैं, इसी तरीके से आप China का भी track कर सकते हैं, index तो सारी index हैं यहां पर, अब कुछ लोग France की भी बात करेंगे, DX Germany की भी बात करेंगे, तो बहुत ज़दा important निया, अब overall sentiment देख लीजिए, overall sentiment अगर आपको positive देख रहा है, तो overall sentiment is essential to understand की आज, nifty कहां जा सकता है, so it could be a prediction, कि अगर global market में अच्छा हो रहा है, तो हमारे nifty के लिए भी अच्छा होगा, अब यह वीडियो आप कैसी लगी, आप comment करके ज़ सब्सक्राइब कीजिए, बैल एकन पर क्लिक कीजिए, अगर आप stock market को और भी जाए डिटेल में सीखना जाते हैं, तो हमारे पास industry experts के different courses है, option trading के ओपर, swing trading के ओपर, तो screen पर जो number आ रहा है, इस number पर call करके आप इन courses की जानकारी भी ले सकते हैं, finally I will see you in the next video, till that time you share this video and go self-made दोधोई